Hello everyone, welcome back to Easy Nursing platform. Today we are going to study about contraception. अब देखो Contraception क्या होता है। कॉन्ट्रा मीन अगेंस्ट और कंसेप्शन मतलब कि कंसीव करना, मतलब जो हमारा प्रेगनेंसी होती है उसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, Contraception मेथड का यूज़ करते हैं। Contraception को हम बर्थ कंट्रोल भी बोल सकते हैं, ठीक है। It is refer to as birth control. क्या बोलेंगे हम इसको? बर्थ कंट्रोल बोलेंगे। It is the deliberate use of methods, techniques, devices और मेडिकेशंस टू प्रिवेंट प्रेगनेंसी। जो भी हमारे मेथड्स होते हैं या जो हमारे टेक्निक्स होती हैं उनका यूज़ करके हम जो हमारी प्रेगनेंसी उसको रोक देंगे, स्टॉप कर देंगे, ठीक है। इट अलाउज इंडिविजुअल्स और couples to control when and if they have children. क्या है, जो हमारे कपल्स इंडिविजुअल्स है ना, अगर उनको उस टाइम पे वो नहीं चाहिए, चाइल्ड नहीं चाहिए, बच्चा नहीं चाहिए, तो उस टाइम के लिए वो अपनी प्रेगनेंसी को स्टॉप कर सकते हैं Contraception मेथड्स का यूज़ करके। वो तो हमारा Contraception, ठीक है। अब जो हमारा Contraception है वो दो मेथड्स में डिवाइड हो रखा है। फर्स्ट हमारे पास है टेम्परेरी मेथड्स और सेकंड है परमानेंट मेथड्स, ठीक है। टेम्परेरी मेथड्स मतलब कि जो शॉर्ट टर्म के लिए हों, सपोज हमें एक दो साल के लिए वो नहीं चाहिए, कंसीविंग नहीं चाहिए, लेकिन हमें बाद में फैमिली प्लानिंग करके बच्चा प्लान कर रहे हैं, तो उस केस में हम टेम्परेरी मेथड्स का यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हमें बिल्कुल परमानेंट नहीं कि हमें कोई भी चाइल्ड अब नहीं करना है, तो उस केस में हम परमानेंट मेथड्स का यूज़ करते हैं। अब जो हमारे टेम्परेरी मेथड्स है उसमें हमारे पास क्या है, फर्स्ट है बैरियर मेथड, सेकेंड है हार्मोनल मेथड, थर्ड है इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस आईयूडीज जिसको बोलते हैं, फिर नेचुरल मेथड्स, फिर इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स और मिसलेनियस, फिर है अबॉर्शन, ठीक है। ये हमारे हैं टेम्परेरी मेथड्स। परमानेंट मेथड्स में हमारे पास दो हैं, एक है ट्यूबेक्टमी और एक है वैसेक्टमी। अब जो हमारी ट्यूबेक्टमी है उसमें हमारे पास दो होते हैं प्रोसीजर्स, फर्स्ट है मिनी लैप और सेकंड लैप्रोस्कोपी, ठीक है। अब हम इनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। फर्स्ट हमारे पास है बैरियर मेथड्स। बैरियर मतलब कि रुकावट, कोई भी दीवार खड़ी करना, ठीक है, वो तो हमारे बैरियर मेथड। इसमें हमारे क्या आएंगे, कॉन्डम्स और डायफ्राम्स आएंगे, ठीक है। अब ये कैसे काम करेंगे, जो भी हमारा वो होता है ना मेटिंग होता है स्पर्म और ओवम की, उसके बीच में ही ब्लॉकेज खड़ा कर देंगे, ब्लॉकेज कर देंगे, ताकि जो हमारे स्पर्म और एग है उनकी मेटिंग नहीं होगी और हमारा जो जाइगोट है वो फॉर्म नहीं होगा, ठीक है।
Works by physically blocking the sperms from reaching the egg. जो हमारे स्पर्म्स और एग, मतलब जो हमारा एग क्या होता है, ओवम होते हैं, उनकी मेटिंग को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, एक ब्लॉकेज बना देते हैं, ठीक है। वो तो हमारा barrier method. Condoms are most common and are available in both and females. अब जो हमारे कॉन्डम्स है ये मेल के लिए होते हैं और फीमेल के लिए भी होते हैं, ठीक है। It is also effective in preventing S T I. S T I क्या होता है, हमारा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन होता है, ठीक है। अब जो हमारे बैरियर मेथड है ये क्या कर रहे हैं, एक बैरियर बना रहे हैं, ब्लॉकेज बना रहे हैं, ठीक है। अगर हम इनका यूज़ करेंगे तो जो हमारे वो होते हैं ना सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन, वो हमें नहीं होंगे, ठीक है। क्योंकि जो हमारा स्किन होगी या फिर जो भी हमारा डिस्चार्ज होगा वो आपस में मिलेगा नहीं, तो हमें इन्फेक्शन भी स्प्रेड नहीं होगा, ठीक है। तो इनका ये एक मेन वो है एडवांटेज कि ये एस टी आई को प्रिवेंट करता है। तो ये थे हमारे बैरियर मेथड। अब नेक्स्ट हमारे पास है हार्मोनल मेथड्स। हार्मोनल मेथड में हम क्या करेंगे, जो हमारे हार्मोन्स होते हैं ना उनका यूज़ करके हम बर्थ कंट्रोल करेंगे, ठीक है। Includes birth control pills, patches, injections और हार्मोनल आईयूडीज। इसमें क्या होगा, इसमें हमारे पिल्स हो सकते हैं, पैचेस हो, हो सकते हैं। पैचेस कैसे, जो हमारे हम अपने स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं वो होते हैं हमारे पैचेस। फिर इंजेक्शंस और क्या है, आईयूडीज। आईयूडीज क्या होता है, इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस जो हमारे यूट्रस के अंदर इंसर्ट होते हैं, ठीक है। Use synthetic hormones estrogen and progesterone. जो हमारे फीमेल सेक्स हार्मोन्स होते हैं प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन, उनका सिंथेटिक हार्मोन बनाएंगे ये, ठीक है। उनका यूज़ करके क्या करेंगे, ये बर्थ कंट्रोल को एनहांस करेंगे। Use synthetic hormones estrogen and progesterone to prevent ovulation. Ovulation को रोकने के लिए क्या करेंगे, सिंथेटिक हार्मोन्स का यूज़ करेंगे। अब जो हमारे ये हैं सिंथेटिक हार्मोन्स, ये क्या करेंगे, जो भी हमारा सर्वाइकल म्यूकस होता है उसको थिक कर देंगे। थिकन्स सर्वाइकल म्यूकस और make uterine lining inhospitable to implantation. क्या करेगा, जो हमारे सर्वाइकल म्यूकस है ना उसको ये थिक कर देगा, या फिर जो हमारी यूट्राइन लाइनिंग है ना उसको ना जो भी हमारे स्पर्म्स आ रहे हैं उनके अगेंस्ट कर देंगे कि वो हमारे स्पर्म्स हैं वो किल हो जाएंगे वहाँ पे, ठीक है। वो हमारे फैलोपियन ट्यूब तक नहीं रीच कर पाएंगे और हमारी इम्प्लांटेशन नहीं हो पाएगी। तो ये था हमारा हार्मोनल मेथड।
अब थर्ड हमारे पास क्या है, इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस आईयूडीज। ठीक है, ये क्या होता है, ये हमारे एक स्मॉल होते हैं, टी शेप्ड डिवाइस होते हैं। पहले हमारे पास एस शेप्ड थे, लेकिन अब जैसे हमारी एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई है तो अब हम टी शेप्ड यूज़ करते हैं। ठीक है, IUDs are small T shaped devices placed in uterus by health care provider. अब जो हमारी आईयूडीज हैं ये हम खुद से यूज़ नहीं कर सकते, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स होते हैं उनके पास हमें जाना पड़ेगा और उनको हमें बताना पड़ेगा कि ऐसे ऐसे है और हमें अभी Contraception मेथड्स का यूज़ करना है। ठीक है, तो वो क्या करेंगे, जो भी हमारा कॉपर टी बोलते हैं हम उसको, उसको हमारे यूट्रस के अंदर इंसर्ट कर देंगे। फिर वो क्या करेगा, वो जो भी हमारे स्पर्म्स हैं ना उनको किल करेगा ताकि इम्प्लांटेशन नहीं हो पाएगी। ठीक है, can be hormonal और नॉन हार्मोनल। अब इसके टाइप्स हमारे पास, फर्स्ट हमारे पास है हार्मोनल और सेकंड है नॉन हार्मोनल। ठीक है, अब जो हमारे हार्मोनल है वो क्या करेंगे, हमारे हार्मोन्स को रिलीज करेंगे। हार्मोन में हमारे क्या आएगा, प्रोजेस्टेरोन आएगा। ठीक है, क्या करेगा ये, hormonal IUDs release progestin to prevent pregnancy. ठीक है, क्या करेगा ये, प्रोजेस्टेरोन होता है हमारा, उसको रिलीज करेगा ताकि जो हमारी प्रेगनेंसी वो नहीं हो पाएगी। फिर हमारे पास है नॉन हार्मोनल आईयूडीज, ये क्या करेंगे, एक होस्टाइल एनवायरनमेंट बनाएँगे ताकि जो हमारे स्पर्म और एग है वो मिल नहीं पाएँगे। ठीक है, non hormonal IUDs create a hostile environment for sperm and eggs. जो भी हमारे स्पर्म्स एंटर हो गए ना उनको ये किल कर देगा यूट्रस के अंदर ही। ठीक है, अब हम फर्स्ट टाइप पढ़ेंगे इसका, हार्मोनल आईयूडीज। इसमें हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, लेवोनोर्गेस्ट्रेल आईयूडीज। ठीक है, इसलिए क्या करेंगे, जो हमारा प्रोजेस्टेरोन हार्मोन होता है प्रोजेस्टिन की फॉर्म में, उसको ये रिलीज कर देंगे। Releases a progestin hormone called levonorgestrel into the uterus. जो भी हमारा हार्मोन होगा उसको ये यूट्रस के अंदर रिलीज कर देंगे। ठीक है, अभी का वर्क कैसे करेगा, मतलब फंक्शन कैसे करेगा, primarily works by thickening cervical mucus to prevent sperm from reaching the egg. अब क्या होगा, जो हमारा सर्वाइकल म्यूकस होगा अगर वो थिक हो जाएगा तो जो भी हमारे स्पर्म्स होंगे ना वो एंटर नहीं कर पाएँगे हमारे फैलोपियन ट्यूब तक। ठीक है, जो भी हमारे एग या जो भी हमारा ओवन होता है, जो भी हमारे एग या फिर जो भी हमारा ओवम, ओवम होता है वो हमारे फैलोपियन ट्यूब पे होता है। तो अगर हमारे जो वो हैं स्पर्म्स वो फैलोपियन ट्यूब तक नहीं रीच कर पाए तो वो एग्स तक नहीं जाएँगे और इम्प्लांटेशन नहीं हो पाएगी। ठीक है, It may also inhibit ovulation. इसका एक काम क्या था, जो अभी हमारे स्पर्म्स हैं उनको रोकना एग तक रीच करने में, और सेकंड फंक्शन क्या है, ओव्यूलेशन को रोकना, ठीक है। They are effective for three to five years. ये थ्री टू फाइव ईयर्स तक इफेक्टिव है और ये डिपेंड करता है उनके ब्रांड के ऊपर, ठीक है। Are effective for three to five years depending on specific brand. जो भी हमारे आईयूडीज के ब्रांड होते हैं उनके अकॉर्डिंग उनकी लाइफ स्पैन होती है, ठीक है। थ्री टू फाइव ईयर्स तक वो वेरी कर सकते हैं उनकी लाइफ स्पैन। और नेक्स्ट हमारे पास टाइप क्या है, नॉन हार्मोनल आईयूडीज, जिसका हम बोलते हैं कॉपर आईयूडीज। ये क्या करेंगे, जो भी हमारा वो होता है ना टी शेप डिवाइस होता है, वो कॉपर का बना हुआ होता है, उसमें कॉपर की वायर्स होती हैं, ठीक है। Hormone free and contains a small amount of copper wire coiled around the device. जो भी हमारा डिवाइस है उसके अराउंड क्या लगी होगी, कॉपर की वायर लगी होगी, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये एक होस्टाइल एनवायरनमेंट बना देगा, जो भी हमारे स्पर्म्स एंटर करेंगे उनको ये किल कर देगा। Work by creating a hostile environment for sperms, making it difficult for them to reach and fertilize an egg. अगर होस्टाइल एनवायरनमेंट बन गया तो जो हमारे स्पर्म्स हैं वो किल हो जाएँगे, तो जो हमारे स्पर्म्स हैं वो किल हो गए, वो एग तक रीच नहीं कर पाएँगे और फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगी। Are effective up to ten years depending on brand. देखो हार्मोनल की लाइफ स्पैन क्या थी, थ्री टू फाइव ईयर्स थी, लेकिन जो हमारे नॉन हार्मोनल हैं उनकी लाइफ स्पैन है हमारे पास टेन ईयर्स तक की, ठीक है। अब वो डिपेंड करता है उनकी ब्रांड के ऊपर। सपोज आपने कोई भी आईयूडीज का यूज़ कर लिया, लेकिन आपने एक साल यूज़ किया, आपको फील लगा कि हाँ अभी हमें कंसीव करना है, तो आप उसको निकलवा सकते हो, ठीक है, अपनी नीड के अकॉर्डिंग। तो ये था हमारा आईयूडीज। अब नेक्स्ट हमारे पास है नेचुरल मेथड। नेचुरल मेथड मतलब कि, कि हमें कोई भी डिवाइस का यूज़ करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसमें क्या है, rely on tracking a woman's menstrual cycle and fertility signs to determine when to avoid intercourse during fertile periods. इसमें क्या होगा, जो हमारी नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है ट्वेंटी एट डेज़ की, ठीक है, उसको हम मॉनिटर करेंगे कि कब हमारी ओव्यूलेशन हो रही है, ठीक है, उनको हम मॉनिटर करेंगे। और जब हमारा फर्टाइल पीरियड होगा, जहाँ पे हमारी ओव्यूलेशन हो रखी होगी, उस टाइम पे हम इंटरकोर्स को अवॉइड करेंगे ताकि प्रेगनेंसी ना हो।
Methods include calendar method, cervical mucus monitoring और टेम्परेचर ट्रैकिंग। इसमें हमारे पास तीन मेथड, एक है कैलेंडर मेथड, जो अभी हमारे ट्वेंटी एट डेज है ना, उनको हम साइकिल में मॉनिटर करेंगे कि हाँ इस टाइम हमारी ओवुलेशन है, इस टाइम हमारे पीरियड्स आ रहे हैं और इस टाइम हमारा वो हो रहा है, ठीक है, उनको हम मॉनिटर करेंगे। और जो हमारा सर्वाइकल म्यूकस है ना, अगर वो ठीक होगा तो प्रेगनेंसी नहीं होगी, तो वो भी हम मॉनिटर करेंगे। और जो हमारा टेम्परेचर होता है वो उसको भी हम मॉनिटर करेंगे। तो ये था हमारा नेचुरल मेथड। नेक्स्ट हमारे पास है अबॉर्शन। अब जो हमारा ये अबॉर्शन है, ये एक Contraception मेथड नहीं है, लेकिन एक मेथड है जो हमारी प्रेगनेंसी हो रखी है उसको टर्मिनेट करने के लिए। Not a method of contraception but a method to terminate existing pregnancy. So suppose by mistake कोई भी, मतलब कोई फीमेल हो प्रेग्नेंट होगी, लेकिन उनको इस टाइम पे वो नहीं चाहिए था, बच्चा नहीं चाहिए था, तो उस टाइम पे ये अबॉर्शन करवा सकते हैं। Typically performed by health care provider and can be done through medications. देखो अब जो हमारे अबॉर्शन है ना, ये दो टाइप्स हो सकते हैं, एक है मेडिकेशन की हेल्प से, एक तो सर्जरी की हेल्प से। जो हमारे मेडिकेशन की हेल्प से होगा उसको हम बोलते हैं मेडिकल अबॉर्शन, और जो हमारा सर्जिकल प्रोसीजर की हेल्प से होगा उसको हम बोलते हैं सर्जिकल अबॉर्शन। लेकिन जो ये हमारा अबॉर्शन है ना, ये इलीगल होता है, क्योंकि ये मेन जो हमारे इंडिया की पॉपुलेशन है या फीमेल फीटिसाइड के लिए यूज़ करते हैं, तो जो भी हमारी गवर्नमेंट है उसने इसको इलीगल डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास का इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, ठीक है, इनको हम क्या बोल सकते हैं, इनको हम मॉर्निंग आफ्टर पिल्स ही बोल सकते हैं। सपोज आपने अनप्रोटेक्टिव इंटरकोर्स कर लिया, ठीक है, तो उस केस में आप जो पिल्स ले सकते हो ना, वो इस मेथड में आएंगे इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स में, also known as morning after pills and are used after unprotective intercourse to prevent pregnancy. आपने अनप्रोटेक्टिव इंटरकोर्स कर लिया, कर लिया और आपको लग रहा है कि हाँ प्रेगनेंसी के चांसेस हैं, तो उस केस में आप कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का यूज़ कर सकते हो। अब ये कैसे वर्क करेंगी? Work by delaying or inhibiting ovulation and should be taken as soon as possible. अब ये क्या है, जो भी हमारा इसका फंक्शन क्या है, ओव्यूलेशन रोकना या फिर डिले करना। तो इसका फंक्शन क्या है, जो भी हमारी ओव्यूलेशन होते हैं उसको रोकना या फिर उसको डिले कर देना कुछ टाइम के लिए, ठीक है। और इनको हमें जल्द से जल्द लेना पड़ता है within a specific life time after unprotected intercourse.
जो भी हमारे ट्वेंटी फोर से सेवेंटी टू आवर्स होते हैं ना, उनके उस टाइम पीरियड के बीच में हमें पिल्स को कंज्यूम करना पड़ता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास है मिसलेनियस। अब जो हमारा मिसलेनियस है उसमें हमारे पास चार टाइप्स हैं। फर्स्ट हमारे पास क्या एब्सिस्टेंस। इसमें क्या होगा, आप कोई भी सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं कर रहे हो, ठीक है, मतलब अपने आप को अपने विड्रॉ कर लिया सेक्सुअल एक्टिविटी से, आप कोई भी किसी भी एक्टिविटी में इंडल्ज नहीं हो, वो तो हमारा एब्सिस्टेंस, ठीक है। Practice of refraining from sexual intercourse और sexual activity that can lead to pregnancy. आपने आपने क्या किया, जो भी हमारी सेक्सुअल एक्टिविटी प्रेगनेंसी को लीड करती है, आपने उसको बंद कर दिया, स्टॉप कर दिया, आप कुछ भी नहीं कर रहे, तो ये तो हमारा एब्सिस्टेंस। इस, इसका जो सक्सेस रेट है वो हंड्रेड परसेंट है। Only method that has hundred percent success rate. अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, कॉइटस इंटरप्ट। इसमें क्या होगा, इसको हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम विड्रॉल मेथड भी बोल सकते हैं। तो जो भी हमारा मेल है वो इजैकुलेशन जस्ट पहले अपने जो भी हमारे उसके पेनिस उसको विड्रॉ कर लेगा, वो होता है हमारा विड्रॉल मेथड या फिर कॉइटस इंटरप्टस। इसमें क्या होगा, involves male withdrawing his penis from vagina just before ejaculation to prevent sperm from entering vagina. लेकिन जो हमारी ये मेथड है ये बहुत रिस्की मेथड है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास है सेफ पीरियड या फिर फर्टिलिटी अवेयरनेस। इसमें क्या होगा, जो भी हमारी वुमेन्स की, जो भी हमारी फीमेल की मेंस्ट्रुअल साइकिल उसको हम ट्रैक करेंगे, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग आप इंटरकोर्स कर सकते हो। Involves tracking of women's menstrual cycle to identify the days when she is least likely to conceive. जब भी हमारी फीमेल को बिल्कुल लीस्ट चांसेस होंगे ना कि वो कंसीव कर सकती हैं, उस टाइम पे बिल्कुल सेफ वो है पीरियड आपको इंटरकोर्स करने का। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, लैक्टेशन एमेनोरिया, जिसको हम एल ए एम बोल सकते हैं। देखो डिलीवरी के बाद जब हमारी फीमेल, जो भी हमारी देखो डिलीवरी के बाद जब हमारी मदर है वो ब्रेस्ट फीडिंग करती है, ठीक है, जो हमारे फर्स्ट सिक्स मंथ्स होते हैं ना, सिक्स मंथ्स, उनको बोलते हैं हम लैक्टेशन अमेनोरिया। उसमें क्या होगा, जो भी हमारी फीमेल है ना, अगर वो इंटरकोर्स कर रही है उस टाइम पीरियड में, सिक्स मंथ्स के टाइम टाइम पीरियड में, तो वो कंसीव नहीं कर पाएगी। इसको हम बोलते हैं lactation amenorrhoea. Can be used for first six months after child birth, ठीक है।
तो ये थे हमारे टेम्परेरी मेथड्स। अब सेकंड हमारे पास है परमानेंट मेथड्स। परमानेंट मेथड्स हम तब यूज़ करते हैं जब हमको लगता है कि हाँ अब हमें कोई भी नीड नहीं है प्रेगनेंसी या कोई भी चाइल्ड की, तो उस केस में हम परमानेंट मेथड्स का यूज़ करते हैं। इसमें हमारे फर्स्ट, इसमें हमारे पास फर्स्ट क्या है ट्यूबेक्टमी। इसको हम फीमेल स्टरलाइजेशन बोलते हैं। अब ट्यूबेक्टमी से क्या समझते हो आप? ट्यूबेक्टमी मतलब टैप जो भी हमारी फैलोपियन ट्यूब है उसको कट करना, वो होती है हमारी ट्यूबेक्टमी। ट्यूब का मतलब फैलोपियन ट्यूब जो भी हमारी फीमेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट में होती है उसको हम फैलोपियन ट्यूब को कट कर देंगे ताकि जो भी हमारे ओवम है वो रिलीज नहीं होंगे और वो स्पर्म से मिलेंगे नहीं। Fallopian tubes are blocked और कट। जो भी हमारी फैलोपियन ट्यूब है उसको हम ब्लॉक करेंगे या फिर कट कर देंगे। Preventing eggs from reaching the uterus. जो भी हमारे एग्स या जो भी हमारा ओवम है वो यूट्रस तक रीच नहीं कर पाएगा एस इस केस में, ठीक है। फिर इससे क्या होगा, जो भी हमारी फर्टिलाइजेशन है ना बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाएगी। तभी तो हम इसको परमानेंट मेथड बोलते हैं। Permanent method of contraception and is intended for individuals or couples who have decided not to have any more children. ये उन कपल्स के लिए जिन्होंने सोचा कि अब हमें कोई बच्चा नहीं चाहिए, उस केस में हम ट्यूबेक्टमी का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब जो हमारी ट्यूबेक्टमी है वो दो टाइप से हो सकती है, एक मिनी लैप है और एक लैप्रोस्कोपी। फर्स्ट है मिनी लैप। मिनी लैप क्या है, एक सर्जिकल प्रोसीजर है, लेस इन्वेसिव सर्जिकल प्रोसीजर है, ठीक है। इसमें बहुत छोटा कट लगता है, जो भी हमारे एब्डोमिनल वॉल होती है ना उस पर टू से थ्री सेंटीमीटर तक का कट लगता है एब्डोमिनल वॉल पे, ठीक है। जो भी हमारी प्यूबिक हेयरलाइन है ना उसके जस्ट अबव होता है ये। Involves making a small incision usually 2 to 3 centimeter in the abdominal wall, typically just above pubic hairline, to assess the fallopian tube. जो भी हमारा प्यूबिक हेयरलाइन है वहाँ पे हम क्या देंगे, एक छोटा सा इंसिजन देंगे जो कि हमारा टू से थ्री सेंटीमीटर तक का होगा, ठीक है। वहाँ से जो हमारी फैलोपियन ट्यूब है ना उसको हम देख सकते हैं, एसेस कर सकते हैं। फिर जो भी हमारा सर्जन होगा ना वो उस फैलोपियन ट्यूब को ब्लॉक कर देगा, टाई कर देगा, फिर क्लिप लगा देगा या फिर सील कर देगा, ताकि जो भी हमारी स्टरलाइजेशन है वो आ जाए और फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगी।
ये था हमारे मिनी लैप। सेकंड हमारे पास है लेप्रोस्कोपी। लेप्रोस्कोपी क्या है? Minimally invasive surgical technique. Laparoscopy क्या है? मतलब इसको हम लेप्रोस्कोप की हेल्प से करते हैं। अब जो हमारा लेप्रोस्कोप है वो एक डिवाइस है, ठीक है, उसमें हमारा कैमरा होता है जो वो अटैच होता है, उसकी हेल्प से जो भी हमारा फेलोपियन ट्यूब है उसको हम देखेंगे और वह उसी की हेल्प से हम उसको कट कर देंगे और टाई कर देंगे वही की वही, ठीक है। ये क्या है? एक मिनिमली इन्वेसिव सर्जिकल टेक्निक है that involves small incisions in the abdominal wall and inserting a thin flexible tube with camera and surgical instruments. क्या करेंगे हम? लेप्रोस्कोप है, उसको हम जो भी हमारे एब्डोमिनल वॉल है ना वहाँ पे इंसिजन लगा रहे हैं, उस इंसिजन की हेल्प से हम उसको जो भी हमारा लेप्रोस्कोप है उसको हम इंसर्ट कर देंगे। फिर क्या होगा, जो भी कैमरा होगा ना वो उसकी विजुअलाइजेशन पिक्चर दिखा देगा कि हाँ यहाँ पे हमारी फेलोपियन ट्यूब प्रेजेंट है। और जो हमारा लेप्रोस्कोप होगा ना उसी के साथ में जो भी हमारे सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट होंगे उनको भी हम इंसर्ट कर देंगे। फिर जो हमारा सर्जन होगा ना वो हमारी फेलोपियन ट्यूब को विजुअलाइज करेगा कैमरे की हेल्प से, ठीक है। Surgeon visualizes the pelvic area on a screen and then cut, block और सील the fallopian tube. अब जो हमारा सर्जन है वो जो भी हमारे पेल्विक एरिया उसको मॉनिटर कर रहा है स्क्रीन के ऊपर, ठीक है, उसको मॉनिटर करके वो क्या करेगा, जो भी उसको उसने वो डाला है डिवाइस डाल, डाला है उसकी हेल्प से वो जो फेलोपियन ट्यूब उसको कट कर देगा, टाई कर देगा या फिर सील कर देगा। ये था हमारा लेप्रोस्कोपी। अब नेक्स्ट हमारे पास इसमें क्या है, वेसेक्टमी। वेसेक्टमी को हम क्या बोलते हैं, मेल स्टरलाइजेशन, मेल स्टरलाइजेशन, ठीक है। अब वेसेक्टमी का मतलब क्या है, वेसेक्टमी वास मतलब जो हमारी वास डेफरेंस होते हैं, टक्टमी का मतलब उसको कट करना, जो हमारी वास डेफरेंस होते हैं मेल्स के अंदर उनको हम कट कर देंगे ताकि जो हमारे स्पर्म्स है वो रिलीज नहीं हो पाएँगे, ठीक है। इन्वॉल्व्स कटिंग और सीलिंग the vas deferens, जो हमारी वास डेफरेंस है उसको हम कट करेंगे या फिर सील कर देंगे। That carry sperm from testicles to urethra. अब जो हमारी वास डेफरेंस है वो क्या करती है, वो जो भी हमारा स्पर्म है उसको टेस्टिकल से यूरेथ्रा तक पहुंचाती है। अगर जो हमारा वो है वास डेफरेंस वो कट हो गया तो जो हमारे स्पर्म्स है वो यूरेथ्रा तक रीच नहीं कर पाएँगे।
Prevents sperm from being ejaculated in during intercourse. जब भी हम इंटरकोर्स कर रहे हैं तो जो भी हमारा स्पर्म है वो इजैकुलेट नहीं हो पाएगा। Permanent method for contraception for those who have chosen not to have more children. अब ये एक, एक परमानेंट मेथड है, ये उनके लिए है जिन्होंने सोच रखा कि उनको अभी कोई भी भी प्लान नहीं करना आगे फ्यूचर में। परमानेंट Contraception मेथड है ये, ठीक है। तो ये था हमारा Contraception. ये क्या था, इसको हम बर्थ कंट्रोल बोल रहे थे, ठीक है। ये इसमें क्या था, जो भी हमारी प्रेगनेंसी है उसको प्रिवेंट करने के लिए हम कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स का यूज़ करते हैं। अब जो हमारे कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स है वो दो टाइप्स के थे, एक था टेम्परेरी और एक था परमानेंट, ठीक है। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे मेल ब्रेस्ट डिसऑर्डर्स। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.